हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीएनबी के शेयर के ऊपर। दोस्तों दोस्तों पीएनबी के शेयर में आज लोअर लेवल से काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिली। स्टॉक करीबन 15 पैसे की तेज़ी में बंद हुआ है। स्टॉक में एक बड़ा कंसोलिडेशन आया है दोस्तों और इस कंसोलिडेशन का एक ब्रेकआउट आ सकता है दोस्तों कुछ टाइम में। तो चलते हैं दोस्तों पीएनबी के चार्ट्स पर। तो दोस्तों चार्ट्स पर चलने से पहले निफ्टी पीएसयू बैंक के शेयर का प्राइस देखिए। करीबन आधे परसेंट की निफ्टी पीएसयू के बैंक के शेयर में आपको तेज़ी देखने को मिली है। पूरे दिन भर में करीबन डेढ़ बजे तक ये नीचे ही कामकाज कर रहा था, लेकिन डेढ़ बजे के बाद मार्केट ने एक ब्रेकआउट दिया, साथ ही में निफ्टी पीएसयू इंडेक्स ने भी एक ब्रेकआउट दिया जो कि इसको आधे परसेंट की तेज़ी तक ले गया। क्योंकि आप जानते ही होंगे कि जो पीएनबी का स्टॉक है वो निफ्टी पीएसयू बैंक का कंस्टिट्यूएंट है। अगर निफ्टी पीएसयू बैंक बढ़ता है तभी निफ्टी तभी पीएनबी बढ़ता है। तो दोस्तों इसका भी आप मेजरली ध्यान रखें, जब भी आप पीएनबी जैसे स्टॉक में ट्रेड लेना चाहें तो पहले एक बार निफ्टी पीएसयू इंडेक्स को ज़रूर देख लें, क्योंकि ये स्टॉक जो पीएनबी जो स्टॉक है वो निफ्टी पीएसयू बैंकिंग इंडेक्स में कामकाज करता है। तो अगर निफ्टी पीएसयू बैंकिंग इंडेक्स में तेजी होगी तो पीएनबी में तेजी होगी। तो दोस्तों अब चलते हैं पीएनबी के चार्ट्स पर। तो दोस्तों अपन पीएनबी के चार्ट्स पर आ गए हैं। अड़तीस रुपये पचास पैसे पर पीएनबी के शेयर ने आज क्लोजिंग दी है। अच्छी क्लोजिंग है दोस्तों। आप देख सकते हैं पूरे दिन भर स्टॉक में एक बड़ा कंसोलिडेशन देखने को मिला। जब भी दोस्तों ऐसे पैटर्न बने तो आप समझ जाइए एक कंसोलिडेशन है। जब स्टॉक एक ही प्राइस मूवमेंट पे करीबन तीन से चार मिनट तक का समय ले, that means it's a consolidation दोस्तों। तो दोस्तों पीएनबी में एक कंसोलिडेशन का पैटर्न बन रहा है और मुझे लगता है दोस्तों इस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट ज़रूर आएगा और वो ब्रेकआउट पीएनबी को बयालीस रुपये तक लेके जाएगा दोस्तों। फिर दोस्तों ये पीएनबी अपने पचास रुपये के टारगेट्स की तरफ दौड़ेगा और मुझे लगता है दोस्तों ये कुछ जल्दी ही होने वाला है, कुछ बड़ा हो रहा है दोस्तों पीएनबी में। आप देख सकते हैं जो पीएनबी की वॉल्यूम्स है वो लगातार इंक्रीजिंग हो रही है। मुझे लगता है दोस्तों पीएनबी का स्टॉक जल्द ही अपने फिफ्टी टू वीक हाइस पर चलेगा। पीएनबी के लिए दोस्तों अब सारे नेगेटिव्स खत्म हो गए। अब मुझे लगता है कि निफ्टी जो अपना जो pnb स्टॉक है बजट सत्र तक अपने नए फिफ्टी टू वीक हाइस तक जाएगा दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा पीएनबी पर मैं बुलिश हूँ दोस्तों। बजट के टाइम पे दोस्तों पीएनबी, बीओबी, एसबीआई जैसे स्टॉक्स आप कह सकते हैं कि फोकस में रहते हैं। बजट के दिन तो इवन ये दस दस बीस बीस परसेंट के मूवमेंट्स भी दिखाते हैं। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों अपन मैं पीएनबी में बुलिश हूँ। आप देखिए कल के इंट्राडे की बात करते हैं, अड़तीस रुपये पचास पैसे पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है दोस्तों। अब दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको एक फाइनल स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाना होगा जो कि छत्तीस रुपये का है, क्योंकि दोस्तों मार्केट में अभी एक अनसर्टेनिटी है। आप देख सकते हैं कि अभी ओमिक्रॉन के भी दो केसेस आ गए हैं मार्केट में, मतलब आप कह सकते हैं कि इंडिया में दो केसेस रिपोर्ट हुए हैं। हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐसे एक नोटिफिकेशन जारी करी है, ओमिक्रॉन के दो केसेस ही आए हैं। बट दोस्तों आपको कॉशियस रहना चाहिए क्योंकि मार्केट कभी भी सडन फॉल देता है। तो सडन फॉल में दोस्तों आपको एक बाइंग करनी होगी। जो भी एक इन्वेस्टर है उनको सडन फॉल्स में बाइंग करनी होती है। दोस्तों अभी जो सिचुएशन बन रही है कोरोना की, ये सब टेम्परेरी सिचुएशन है। दोस्तों इनका फ्यूचर पे कुछ ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं रहने वाला है, ये लाइफ लॉन्ग नहीं रहने वाला है दोस्तों। दोस्तों कभी ना कभी तो ये डिजीज़ ख़त्म होगी। प्लस इंडिया में इतना अच्छा वैक्सीनेशन चल रहा है, तो मुझे लगता है दोस्तों ये कोरोना की जो डिजीज़ है ये ज़्यादा टाइम तक नहीं टिक पाएगी और फिर दोस्तों इकोनॉमी का रिवाइवल आएगा और वो रिवाइवल में P N B, S B I, B O B जैसे स्टॉक्स आउट परफॉर्म करेंगे और ये अपने नए ऑल टाइम हाइज भी टच करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों आप इन्वेस्टेड रहें ऐसे स्टॉक्स में क्योंकि हाईली अंडर वैल्यूड स्टॉक है दोस्तों। पीएनबी जो स्टॉक है वो कि एक ओवर सोल्ड सिचुएशन में है दोस्तों। तो दोस्तों इसमें आपको बाइंग करके चलनी है। इंट्राडे की बात करूँ तो दोस्तों मुझे क्या लगता है थर्टी नाइन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के आपको टारगेट्स लगाने चाहिए। एक ही टारगेट देना दोस्तों, क्योंकि अभी मार्केट एक अनसर्टेनिटी में बना हुआ है, आपको अपने प्रॉफिट्स बुक करके चलना है एज इंट्राडे। आप अगर पोजीशंस कैरी आउट नहीं कर पाएंगे, इसलिए आपको अपने इन टारगेट्स को हमेशा बुक रखना है, प्लस स्टॉप लॉस रखने हैं दोस्तों। स्टॉप लॉस ही ऐसे मार्केट्स में दोस्तों काम आते हैं। भले आपको पोजीशन में लॉस भी हो रहा है, लेकिन स्टॉप लॉस का ज़रूर ध्यान रखें दोस्तों। सक्सेसफुल ट्रेडर वही बन पाता है जो कि अपने स्टॉप लॉसेस हिट होते हैं तो अपने पोजीशन से एग्जिट लेता है दोस्तों। जो अपने स्टॉप लॉसेस भी लगा देते हैं और फिर ट्रेड एग्जिट भी नहीं लेते हैं तो उसमें उनको काफ़ी लंबा नुकसान हो जाता है, ट्रेड को कैरी फॉरवर्ड कर लेते हैं कुछ। तो दोस्तों आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस ज़रूर लगाएं। आपको टारगेट मैंने एक रुपये का ही दिया है क्योंकि अभी एक आप कह सकते हैं कि एक छोटी सी मुझे गिरावट का डर लग रहा है मार्केट में क्योंकि दो केसेस आए हैं। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. मेरा लॉन्ग टर्म व्यू पीएनबी पर काफ़ी ओवर बुलिश हूँ दोस्तों मैं। लॉन्ग टर्म में दोस्तों तीन से चार साल में पीएनबी सत्तर अस्सी रुपये के लेवल्स भी छू सकता है, जो कि काफ़ी अंडर वैल्यूड स्टॉक है विथ अच्छे फाइनेंशियल दोस्तों। प्लस गवर्नमेंट भी दोस्तों आप कह सकते हैं कि इसमें अच्छे खासे डेवलपमेंट्स ला रहे हैं, प्राइवेटाइजेशन चल रही है। तो दोस्तों that's it for video. Video अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों।